Acoustic neuroma, जिसे vestibular schwannoma, neurilemmoma, eighth nerve tumour कहा जाता है, जो सेरेब्रोपोंटाइन एंगल के जो ट्यूमर है उसमें 80% ट्यूमर acoustic neuroma है। ऑल ब्रेन ट्यूमर का 10% acoustic neuroma है। ये एक बिनाइन ट्यूमर है, इनकैप्सुलेटेड ट्यूमर है, एक्सट्रीमली स्लो ग्रोइंग ट्यूमर है और ये इसमें सेल जो होती है स्पिंडल शेप रहती है और यहाँ इस ट्यूमर में बेरुके बॉडी पाई जाती है। कौन सी बॉडी पाई जाती है? अपनी बेरुके बॉडी पाई जाती है। ये जो माइलिन सीथ बनाती है पेरिफेरल नर्व की, कौन सी सेल? स्वान सेल। इसीलिए तो इसे स्वानोमा कहा था, क्योंकि ये ऑलवेज ऑलमोस्ट अराइज होता है स्वान सेल से। और किस नर्व से अराइज होता है? ये नर्व जो है एट्थ नर्व से अराइज होता है। एट्थ नर्व के दो पार्ट होते हैं, वेस्टिबुलर और कोक्लियर। ये मेनली अराइज होता है वेस्टिबुलर पार्ट से, रेयरली अराइज होता है कोक्लियर डिवीजन से। क्लासिफिकेशन जो ट्यूमर होता है वो अलग-अलग साइज का होता है, जैसे इंट्राकेनालिकुलर हो सकता है, स्मॉल साइज का हो सकता है, मीडियम साइज का हो सकता है, लार्ज साइज का हो सकता है। आगे क्लिनिकल फीचर की यदि हम बात करें तो ये मेनली मोस्टली अफेक्ट करता है 40 से 80 60 एज ग्रुप के पर्सन को, बोथ सेक्स को इक्वली अफेक्ट करता है। इसमें कोक्लियो वेस्टिबुलर सिम्टम आते हैं। तो क्या कोक्लियो वेस्टिबुलर सिम्टम आएंगे? यही तो अर्लीस्ट सिम्टम है। क्यों? क्योंकि कोक्लियो वेस्टिबुलर नर्व अपनी कौन सी है? एट्थ नर्व, उसको इन्वॉल्व करा तो उसके सिम्टम आएंगे। क्या सिम्टम आएंगे? तो कोक्लियर के सिम्टम बता दो। तो इसमें progressive unilateral sensory neural hearing loss होता है। कैसा? प्रोग्रेसिव होता है, स्लो ग्रोइंग है तो progressive unilateral sensory neural hearing loss होता है और टिनिटस मिलता है और mark difficulty in understand speech. उसके अलावा वेस्टिबुलर पार्ट के सिम्टम बता दो। तो वेस्टिबुलर पार्ट में क्या सिम्टम आएंगे? इम्बैलेंस होगा, वर्टिगो मिलेगा, अंड वर्टिगो मिलेगा। उसके अलावा अब अपन क्रेनियल नर्व का ये इन्वॉल्वमेंट करता है, तो अर्लीस्ट कौन से नर्व को इन्वॉल्व करता है? Fifth nerve. तो फिफ्थ नर्व का सिम्टम क्या आएगा? कॉर्नियल सेंसेशन कम हो जाएंगे, रिड्यूस हो जाएंगे, एनेस्थीसिया पेरेस्थीसिया मिलेगा फेस पे। साथ ही साथ कौन सी नर्व का इन्वॉल्वमेंट होगा? सेवंथ नर्व का इन्वॉल्वमेंट होगा। उससे क्या होगा? जो मिएटस होगा उसकी पोस्टीरियर मिएटल बॉल में हाइपोस्थेसिया हो जाएगा। इस साइन को हिट्ज़ेलबर्गर साइन कहा जाता है। उसके अलावा दूसरी नर्व भी इन्वॉल्व हो सकती है, जैसे नाइन्थ नर्व, टेंथ नर्व का इन्वॉल्वमेंट हो जाएगा। उससे क्या होगा? डिस्फेजिया होगा, होर्सनेस ऑफ वॉइस मिलेगी। उसके अलावा ब्रेन स्टेम का इन्वॉल्वमेंट होगा, तो ब्रेन स्टेम का इन्वॉल्वमेंट होगा तो क्या मिलेगा? एटेक्सिया मिलेगा। उसके अलावा सेरिबेलम का इन्वॉल्वमेंट भी मिलेगा अपने को, तो वो inability to walk in straight line में चल नहीं पाएगा, राइस इंट्राक्रेनियल टेंशन मिलेगा, तो उसके फीचर आएंगे जैसे हेडेक होगा, नोजिया होगी, वॉमिटिंग होगी, डिप्लोपिया होगा। उसके अलावा ज़्यादा इंट्राक्रेनियल प्रेशर बढ़ जाएगा तो फंडस एग्जामिनेशन करेंगे तो क्या मिलेगा, पैपिलो एडिमा मिलेगा। अब ये हमें दिख रहा है ये ट्यूमर के अलग-अलग साइज है, जैसे ये स्मॉल साइज का ट्यूमर है जो कि इंट्राकेनालिकुलर है, ये और बड़ा हुआ तो ट्यूमर सेरिब्रोपोंटाइन एंगल पे आ गया, और बड़ा हुआ तो उसने फिफ्थ नर्व को दबा दिया, और बड़ा हुआ तो उसने फिफ्थ नर्व को भी, यहाँ की जो नर्व है अपनी सेवन्थ नर्व, एट्थ, एट्थ नर्व को इन्वॉल्व कर दिया, फिफ्थ नर्व को इन्वॉल्व कर दिया, नाइन्थ टेंथ इलेवेंथ नर्व इनको भी इन्वॉल्व कर दिया। साथ ही साथ ज़्यादा बड़ा साइज होगा तो वो ब्रेन स्टेम जो होता है ना उसको धका देगा, डिस्टेंड कर देगा, साथ ही साथ सेरिब्रेलम को क्या कर देगा, इन्वॉल्वमेंट कर देगा, साथ ही साथ इंट्राक्रेनियल प्रेशर को क्या करेगा, बढ़ा देगा जैसे जैसे साइज उसका बढ़ेगा। तो acoustic neuroma में अपन ने सब तरह के नर्व इन्वॉल्वमेंट थे तो उनके साइन भी पढ़ लिए थे। उसके अलावा इन्वेस्टिगेशन में अपन क्या करते हैं, ऑडियोलॉजिकल टेस्ट करते हैं, जैसे प्योर टोन ऑडियोमेट्री करेंगे तो किस तरह का हेयरिंग लॉस मिलेगा, progressive sensory neural hearing loss मिलेगा जो कि मोर मार्क होगा हायर फ्रिक्वेंसी पे। स्पीच ऑडियोमेट्री जब करेंगे तो पुअर स्पीच डिस्क्रिमिनेशन रहेगा। बेरा करेंगे, brain stem evoked response audiometry करेंगे तो ये यूजफुल है फॉर मेकिंग द डायग्नोसिस। आगे है, यदि आगे हम देखें वेस्टिबुलर टेस्ट करेंगे, जैसे कोक्लियर टेस्ट करेंगे, इमेजिंग मेथड जैसे एमआरआई करेंगे, सीटी स्कैन करेंगे, प्लेन एक्सरे करेंगे, उसके अलावा वर्टेब्रल एंजियोग्राफी करेंगे, C F X, C S F examination में प्रोटीन का लेवल बढ़ जाएगा, प्रोटीन का लेवल बढ़ जाएगा। Lumbar puncture is usually avoid किया जाता है। उसके अलावा अपन acoustic neuroma में क्या क्या टेस्ट करते हैं, pure tone audiometry, speech discrimination score देखते हैं, रोल ओवर कर्व देखते हैं, इवोक रिस्पॉन्स ऑडियोमेट्री और इमेजिंग स्टडी करते हैं। इसकी डीडी क्या होती है, डिफरेंशियल डायग्नोसिस इसकी होती है मिनियर्स डिसीज, मेनिंजियोमा, मेनिंजियोमा और प्राइमरी कोलेस्टेटोमा। ट्रीटमेंट में इसका मेन ट्रीटमेंट तो सर्जरी है, सर्जिकल रिमूव कर देना है ट्यूमर का, यही ट्रीटमेंट ऑफ चॉइस है। उसके अलावा अपन रेडियोथेरेपी दे सकते हैं, जैसे कन्वेंशनल रेडियोथेरेपी। उसके अलावा हम एक्स नाइफ या गामा नाइफ सर्जरी की जाती है, साइबर नाइफ का यूज़ किया जाता है। तो वैसे मेन ट्रीटमेंट ऑफ चॉइस क्या है, सर्जरी, इसे रिमूव करना है ट्यूमर को। तो ये हमने कंप्लीट करा acoustic neuroma. Thank you.